नमस्कार, TV9 Rajasthan के स्पेशल शो 8 पीएम में आप सभी का स्वागत है। इस शो में हम बात करते हैं राजस्थान की बड़ी सियासी चर्चाओं की, और वो सियासी चर्चाएं हो क्यों रही है, उसके पीछे की वजह होगी। तो खैर, आज की चर्चा में मुद्दा है kirodi lal meena। देखिए, आपने वॉल पर देखा होगा पीछे कि किरोड़ी की सुनी नहीं जा रही या मोहभंग हो गया, ये कहने की वजह क्या है। तो स-, इस चर्चा को शुरू करने से पहले एक बयान सुनते हैं, उसके बाद इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे पुष्कर सर के साथ।
डॉक्टर साहब, सरकार तो आपकी है ना, सरकार तो आपकी है तो
हाँ ठीक, हाँ ठीक है, आप सरकार के साथ रहना, सरकार हमारी, तो मैं जा नहीं सकता।
डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब इतना
नहीं, आप जस्ट
सरकार का अधिकारी सो जाए तो मेरी जिम्मेदारी नहीं जाके किसी को बताने की।
नहीं, इनके कहने का मतलब है कि ये ऐसी कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है?
आप
ये नहीं,
आप
मैं और क्या कहने के लिए आया हूं आपके पास?
ये कविता शर्मा जवाहर सिंह मैडम से आप आपकी बात सही है, आपकी बात सही है।
मैं क्या कहने के लिए आया हूं आपको? मैं क्या कहने के लिए आया हूं आपके लिए? यही कहने के लिए आया हूं। मैं सरकार, मेरे प्रदेश अध्यक्ष से पूछ के आपको बताऊंगा।
डॉक्टर साहब इतने रिकमेंडेशन होने के बावजूद एक अच्छा खाना मिल जाता है गिफ्ट में, इसको किस तरीके से देखें?
जवाहर सिंह मैडम से आप मिले।
गलत है, नहीं मिलना चाहिए, उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। सरकार मेरी है तो मैं अन्याय सहन कर लूंगा। गजब हो गया। सरकार मेरी है, मेरी सरकार में तो मेरे खिलाफ।
सरकार मेरी है तो क्या मैं अन्याय सहन कर लूँगा? और इसके बाद शायद आप सही से सुन नहीं पाए होंगे कि किरोड़ी लाल ने चलते हुए कहा कि मेरे ही खिलाफ मेरी सरकार में मुकदमा हो गया। दरअसल हम लगातार आपको kirodi lal meena से जुड़ी खबरें दिखा रहे हैं कि किस तरह सीआई कविता शर्मा से और उनका विवाद सामने आया, किस लहजे में उन्होंने कविता शर्मा से बात की थी, उसकी भी कई हमने वीडियोस अपने चैनल पर लगाई है और उस पर हम यहाँ TV9 के स्पेशल शो 8 पीएम में चर्चा भी कर चुके हैं। लेकिन अब आपने लहजा देखा कि किस तरह से एक मीडिया कर्मी ने उनसे सवाल पूछा जिस पर वो भड़क रहे। अब वो मीडिया कर्मी पर भड़क रहे या फिर वो अपनी ही सरकार में उनकी बातें सुनी नहीं जा रही है इसलिए उनकी खींच सामने आ रही है, ये सारे सवाल सियासी गलियारों में इन दिनों सुनाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले सर, ये जो kirodi lal meena का उपचुनाव में अपने भाई जगमोहन मीणा की हार के बाद से लहजा थोड़ा बदला बदला हुआ दिख रहा है, तल्ख हो गया है, उसके पीछे की वजह क्या है और क्या सचमुच भजनलाल सरकार में अब उनकी सुनी नहीं जा रही है इसीलिए और ज़्यादा वो दिन पर दिन तल्ख होते जा रहे हैं?
देखिए, आपका जो ये सवाल है ना, सुनी नहीं जा रही, सुनी नहीं जा रही तो अब तक मंत्री पद की बत्ती से रिटायरमेंट ले लिया होता।
जी। जी
अभी तो अपने दरअसल आप ये सुनिए ना, बायो में लिखेंगे नहीं कि मैं मंत्री हूं, और अभी क्या चिल्ला रहे हैं, मैं मंत्री हूं, मैं मंत्री हूं।
जी, मंत्री हूँ, जी।
आप क्या, मैं अपनी सरकार खिलाफ नहीं जा सकता? तो वो दरअसल TV9 ये बात नहीं कह रहा, वो खुद ही अपनी दो बातें कर रहे हैं।
जी।
वो उनको जहां लगता है, अब जिस मुद्दे पे भड़क रहे हैं, पत्रकार की उसमें कोई गलती नहीं है।
जी।
वो रिपोर्ट थी कि राइजिंग राजस्थान के इनॉग्रेशन से पहले एसआई भर्ती के कुछ परीक्षार्थी काले झंडे दिखा सकते हैं या विरोध प्रदर्शन कर सकते हैं।
जी। जी।
तो ये एहतियातन तौर पर कभी भी जब बड़े प्रोग्राम्स होते हैं, कितना बड़ा प्रोग्राम था, तो पुलिस एलआईयू की रिपोर्ट लेके ये सब एहतियातन, आप वहां पहुंच गए, नहीं छोड़ो इस लड़की को, छोड़ो ये छोड़ो, तो आप क्या चाह रहे हैं, आप चाह क्या रहे हैं, ये अब kirodi lal meena को बताना है।
जी। बिल्कुल।
हर जगह आपको सरकार गलत करती हुई दिखाई देती है। डिंपल मीणा हत्याकांड हो,
जी।
एसआई भर्ती परीक्षा हो, या नरेश मीणा कांड हो, या जगमोहन मीणा की हार के बाद वहां बीजेपी के अंदरूनी नेताओं, गलती उधर दिख रही है जिस तरह जिस ओर से आप मंत्री बनाए गए हैं, आप विधायक बने हैं, आप नेता हैं।
जी। जी।
विरोधी होना या सही बात कहना लोकतंत्र में गलत नहीं है, वो मंत्री है, लेकिन एक यही मंत्री है क्या फिर 200 लोगों में?
बिल्कुल, किसी और मंत्री की तो इस तरीके की कोई खबर सामने नहीं आ रही सर।
कई कई विवादित मंत्री आए, अपना चुपचाप धीमे से मैटर निपट गया, चली नहीं मीडिया में खबर।
और बिल्कुल सर, हम कल बात कर रहे थे राइजिंग राजस्थान पर, हमने ये शो किया था, चर्चा की थी कल, लेकिन उसमें भी आपने आ, कर्नल राज्यवर्धन राठौड़ को लेकर बात कही कि जब मुख्यमंत्री विदेश यात्रा पर गए जापान टोक्यो, तो वहाँ पर उनको ना ले जाके, जबकि इंडस्ट्रीज तो उनके हाथ में, डिपार्टमेंटल मंत्री तो वो है, लेकिन वहाँ वो लेकर गए प्रेमचंद बैरवा को।
जी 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 जी,
और उस उस वक्त सवाल पूछे गए हर चैनल की तरफ से या न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से, उनसे सवाल यही पूछा गया और उन्होंने उस पर बड़ा सधा हुआ जवाब दिया कि ठीक है, हम यहाँ रहकर तैयारी कर रहे हैं और वो वहाँ रहकर तैयारी कर रहे हैं।
बस
लेकिन kirodi lal meena के मामले में ये चीज़ें उलट है।
वो क्या कर रहे हैं उनको मुझे लगता है भजन लाल जी ने सब सोच रखा है कि काम करते रहिए, ये जो कर रहे हैं आला कमान के पास नोट हो रहा है।
लेकिन शायद अब देखिए kirodi lal meena की ये स्थिति अब जो देखने को मिल रही है उस पर कहीं ना कहीं पुष्कर सर भजनलाल जो है वो कहीं ना कहीं भारी पड़ते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए भजनलाल मुख्यमंत्री की हमने रणनीति उपचुनावों में देखी, जिसके बाद आपसे मैं कल भी सवाल लिया था। अब देखिए राइजिंग राजस्थान कल से शुरू हुआ है, आज दूसरा दिन है, कल तीसरा दिन उसका समापन हो जाएगा, उसके बाद इन्वेस्टमेंट जितना आएगा वो भी सामने आ जाएगा। लेकिन इस दौरान प्रधानमंत्री आए, उन्होंने मुख्यमंत्री की भरे मंच से तारीफ की। खैर प्रधानमंत्री आकर तारीफ करेंगे अपने अपने मुख्यमंत्री की तो वो बुराई नहीं करेंगे, लेकिन लेकिन सर लेकिन इसके अलावा जो बड़ी चीज़ ये थी कि जब Vasundhara Raje से भी राइजिंग राजस्थान को लेकर सवाल पूछा गया तो उन्होंने भी उनकी तारीफ की।
नहीं नहीं नहीं, अरे क्यों नहीं,
देखिए पहले एक बार वो बयान मैं आपको सुना देता हूँ, उसके बाद इस पर आप बताएं कि क्या वो अब मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा उन पर भारी पड़ सकते हैं। देखिए Vasundhara Raje ने क्या कहा, पहले वो सुन लेते हैं।
ये देखो, सबसे पहले मुझे बहुत खुशी है कि प्रधानमंत्री जी खुद यहाँ हम लोगों के बीच में आए हैं और मुझे विश्वास के उनके प्रयासों से, हमारे मुख्यमंत्री जी के प्रयासों से जो आज अपने को देखने को मिला है वो फल लाएगा और राजस्थान का उसको माने राजस्थान को उसका पूरा पूरा आ, असर उस पर होगा। और आज जो आप देख रहे हैं ये ज़मीन पे आते ही जॉब्स, इकोनॉमी और राजस्थान का एक रंग बदलने का एक मौका मिलेगा। आए भगवान से प्रार्थना यही करती हूँ कि ये जल्दी से जल्दी ज़मीन पे आ जाए। अगले चार सालों में हम लोग सब इसको अच्छी तरह से फलते फूलते राजस्थान को देख।
तो देखिए Vasundhara Raje भी अब भजनलाल की किस तरह तारीफ कर रही है सर, और आपने अगर गौर से सुना हो तो जब वो कह रही है कि यह हमारे मुख्यमंत्री, वो क...
बद मैं बोलना चाह रहा हूं दर्शकों तक बात पहुंच जाए, बदले बदले से सरकार नजर आते हैं, बदले बदले से सरकार नजर आते हैं और साथ में सुर भी बदले नजर आ रहे हैं।
जी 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 बिल्कुल। जी।
बात कुछ और है जो मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री सब एक साथ तारीफ के उसमें आ रहे हैं।
तो
अब राजस्थान में मैं ये कह सकता हूं कि कुछ बड़ा होने वाला है।
जी, तो ये बयान सुनाने का मकसद यही था सर कि मुख्यमंत्री पद की रेस में सबसे आगे थी Vasundhara Raje जब राजस्थान में विधानसभा चुनाव हुए, और जब उन्होंने पर्ची खोली तो उस पर भी कितनी ही सियासी गलियारों में सवाल उठे कि वो चौंक गई, किस तरह उनका रिएक्शन था। लेकिन आज वही Vasundhara Raje मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा की तारीफ कर रही है।
पार्टी ये सीखना चाहिए किरोड़ी लाल जी को,
जी यही
पार्टी ने डिसीजन ले लिया और आप पार्टी में हैं तो गलत सही आप फोरम में उठाएंगे, पब्लिक में नहीं उठाते।
जी जी।
आप सीनियर कैबिनेट मिनिस्टर हैं, एक बार के नहीं, आप सांसद रहे, विधायक रहे, मंत्री रहे, आप जाइए किसी समय टाइम ले लीजिए, मिल के उनको बात, आप पूरा मीडिया बुला लेंगे, फिर वहीं पूरी पंचायत करेंगे कि समरसता गांव में क्या हुआ, तो डिम्पल के यहाँ क्या हुआ, तो कांग्रेसी क्यों मिलने आ रहे हैं, चुनाव जीतना है तो राजेश पायलट, सचिन पायलट अच्छे हैं। तो जनता अब समझ रही है कि आप में बौखलाहट आ रही है, क्या आप अब संभाल नहीं पा रहे हैं क्या?
जी।
ठीक है, वसुंधरा जी से बड़ा नाम थोड़ी ना था बीजेपी में kirodi lal meena का।
बिल्कुल। जी।
Either you fall in line और you out.
जी। और सर सिर्फ अपनी ही सरकार नहीं बल्कि kirodi lal meena मुझे एक कदम और आगे रख रहे हैं। हाँ, आपने भी वो बयान सुना होगा जब kirodi lal meena ने nareshmeena के लिए जब वो समरावता गांव गए थे, उनसे जेल में मिलने भी गए, हालांकि वहाँ बेड़म रास्ते में ही उतर गए, लेकिन उस वक्त भी उनका ये बयान आया था और चर्चा का विषय बना था। उन्होंने तब कहा था कि ये कैसा विपक्ष है कि तिल को ताड़ नहीं बना पा रहा, जब मैं था मैं तिल को ताड़ बना दिया, तो विपक्ष को भी कहीं ना कहीं उकसाने वाली बातें उन्होंने कही थी।
तो, तो आप फिर आपकी लाइन सही है ना, किरोड़ी की सुनी नहीं जा रही या मोह भंग है सरकार से।
जी।
अब वो कुछ और चाह रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि मैं जो ड्राइव कर रहा हूं, सीपी जोशी गए, मदन राठौड़ आए, मदन राठौड़ का ट्रैक बुक अच्छा हो गया,
जी।
हो गया ना। अब कोई कुछ भी कहे, भाई सात सीटें थी, पांच जीत ली, जो कभी नहीं जीते थे। तो कभी-कभी, और ये किरोड़ी लाल जी समझ नहीं पा रहे। मेरा जो आकलन व्यक्तिगत तौर पर क्या कहूँ, जो समझ है या लोगों से बातचीत होके, अब वो, वो पद नहीं पा पा रहे हैं और रेस आगे निकल गई है।
लेकिन सर एक और सवाल जो देखने को मिल रहा है पिछले कई दिनों से, जब से kirodi lal meena का ये रवैया देखने को मिल रहा है कि kirodi lal meena अब गहलोत सरकार की जो स्थिति थी कहीं ना कहीं उस स्थिति में भजनलाल सरकार को ला सकते हैं, उसी रास्ते पर चल रहे जिस रास्ते पर पायलट थे। तो क्या अब जैसा कि अभी भी आपने कहा कि कुछ बड़ा
हम्म, इनके पास पांच आदमी नहीं मिलेंगे। ये भाजपा है, कांग्रेस नहीं है कि पर्यवेक्षक आए और मीटिंग ना हो। मैं स्पष्ट कह रहा हूं, बीजेपी में ऐसा अभी बिल्कुल कुछ नहीं है कि किरोड़ी लाल जी चाहे तो इतना दबाव, दबाव तो इस समय बीजेपी सुन नहीं रही किसी की,
जी,
गठबंधन के लोगों की नहीं सुन रही है, तो 121 के विधायकों के साथ, 26 विधायकों के साथ बैठी है। तो
तो क्या अब आने वाले टाइम में सर kirodi lal meena पर कोई बड़ा Action देखने को मिल सकता है?
मुझे लग रहा है जो नया राष्ट्रीय अध्यक्ष आएगा उससे पहले किरोड़ी लाल जी या तो फॉल इन लाइन हो जाएंगे और या तो फिर उनका कुछ समझाया जाएगा उनको उस भाषा में कि आप पुराने हैं तो आप रहिए।
जी। जी। हालांकि राइजिंग राजस्थान में वो दिखे, जबकि एक खबर ये भी आई कि कई विधायक बालकनाथ, बाबा बालकनाथ विधायक को उनको तक एंट्री नहीं मिल पाई और उनके साथ साथ अभी नई नई चुनाव जीती है शांता देवी और इसके साथ साथ 12 विधायक ऐसे हैं जिनको राइजिंग राजस्थान में एंट्री नहीं मिली।
वो विधायक हैं, आप कैबिनेट मिनिस्टर हैं, वो कहने को कहते हैं मैं मिनिस्टर हूँ, मिनिस्टर नहीं हूँ।
मिन जी
ये पावर एंजॉय कर रहे हैं किरोड़ी लाल जी, और ये सम्मान पार्टी उनको दे रही है, ये सम्मान भजनलाल सरकार दे रही है उनको, फिर उनको ये सब ऐसे नहीं बोलना चाहिए।
बिल्कुल। चलिए खैर, kirodi lal meena पर कोई बड़ा Action होगा या नहीं, और जी
ये किरोड़ी लाल जी ही जान रहे हैं, ये kirodi lal meena ही जान रहे हैं।
होगा या नहीं होगा ये आने वाले वक्त में ही पता चलेगा। और kirodi lal meena अब क्योंकि एसआई भर्ती को लेकर आज भी एक बड़ा अपडेट आना था, 10 दिसंबर का समय कोर्ट ने राजस्थान सरकार को दिया था कि उस पर अपना जवाब दाखिल करें। आज 10 दिसंबर हो गई है, अब इस पर भी कोई बड़ी अपडेट देखने को मिल सकती है और उसके बाद kirodi lal meena का अगला कदम क्या होगा ये भी देखने वाली बात होगी। फिलहाल आज की इस चर्चा में इतना ही, बाकी कल एक बार फिर आपके सामने हाजिर होंगे एक नए सियासी मुद्दे के साथ। फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त, शुक्रिया।